दोस्तों नमस्कार, स्वागत आपका Govt. Bangur College Didwana के यूट्यूब चैनल पे। मैं Chena Ram Mundlia, assistant professor political science. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम BA part first political theories, जो कि पाठ्यक्रम में प्रथम प्रश्न पत्र है, इस पॉलिटिकल थ्योरीज का एक, एक महत्वपूर्ण टॉपिक देखेंगे, पॉलिटिकल पार्टीज। यानी हमने पूर्व के वीडियो में स्टेट एंड गवर्नमेंट को देखा, ये दोनों जो कि पॉलिटिकल Science के अध्ययन के वो औपचारिक तत्व हैं। और जब मॉडर्न पॉलिटिकल थ्योरीज में हम देखते हैं कि पॉलिटिकल Science के इन मेन जो इंस्टीट्यूशन या जो संस्थाएं हैं, उन संस्थाओं की अपेक्षा हम प्रक्रिया या प्रोसेस पे ध्यान दे रहे हैं कि इन संस्थाओं का संचालन कैसे हो रहा है, इस चीज़ पर मुख्य रूप से बल दिया जाना चाहिए। तो इन अनौपचारिक या प्रोसेस वाली जो प्रक्रिया है वहाँ पर कुछ अनौपचारिक तत्व उभर कर आते हैं कि पॉलिटिकल पार्टीज कैसे डेमोक्रेसी में काम करती है, पॉलिटिकल पार्टीज का क्या रोल होता है। तो हम आज पॉलिटिकल पार्टीज में उसके कार्य और संगठन के आधार पर जो पार्टियों का किस प्रकार से गठन हो रहा है, कैसी कैसी पार्टियां होती है, उसमें एक फ्रेंच विचारक जो कि मौरिस दुवर्जर, उसने जो पॉलिटिकल पार्टीज का विश्लेषण किया है उसके बारे में हम आज विस्तार से अध्ययन करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो में पॉलिटिकल पार्टीज यानी राजनीतिक दल, मौरिस दुवर्जर का विश्लेषण। फ्रेंच चिंतक दुवर्जर ने अपनी पुस्तक पॉलिटिकल पार्टीज, जो कि दुवर्जर द्वारा 1951 में लिखी गई थी, इसमें इसने पॉलिटिकल पार्टीज के जो संरचना और जो कार्यविधि है, यानी इसके स्ट्रक्चर कैसे पार्टी का होता है और उसके वर्किंग बेस के आधार पर उसने, अ, पॉलिटिकल पार्टीज या राजनीतिक दलों का वैज्ञानिक अध्ययन प्रस्तुत किया। दुवर्जर के अनुसार पॉलिटिकल पार्टीज कोई समुदाय नहीं है, अपितु समुदायों का समुदाय है। देश भर में फैले हुए छोटे समूह का संघ है तथा ये एक समन्वित संस्थाओं से जुड़ा हुआ है। ये दुवर्जर का मानना है कि राजनीतिक जो दल है ये कोई समुदाय नहीं अपितु समुदायों का समुदाय है। उसका मानना है कि देश भर में जितने भी छोटे-छोटे समूह फैले हुए हैं उन समूह का ये संघ है और ये जितनी भी संस्थाएं हैं वो संस्थाएं इससे जुड़ी हुई है।
इसी आधार पर दुवर्जन ने दल के माध्यम से कार्य कर रहे प्रत्येक ऑर्गेनाइजेशन या संगठन को एक इनडायरेक्ट पार्टी या अप्रत्यक्ष दल कहकर उसे पॉलिटिकल पार्टीज में शामिल कर लिया, जिनके उदाहरण के रूप में जैसे हम देश में देखते हैं विभिन्न समूह, संगठन, जो समितियां, निगमों और व्यावसायिक निकायों आदि को हम देख सकते हैं जो पॉलिटिकल पार्टी से जुड़ी हुई रहती है। और ये इस प्रकार एक प्रकार का इनडायरेक्ट पार्टीज है जो पॉलिटिकल पार्टीज में सम्मिलित रहते हैं। राजनीतिक दलों में संगठन और कार्यविधि के आधार पर दुवर्जन ने जो वर्गीकरण किया है, इन पॉलिटिकल पार्टीज का जो ऑर्गेनाइजेशन होता है और उसके साथ ही उसका वर्किंग जो प्रोसेस होता है उसके आधार पर दुवर्जर पॉलिटिकल पार्टीज को चार भागों में विभाजित करता है। नंबर वन काकस, उसके बाद ब्रांच, उसके बाद सेल और उसके बाद नंबर चार पर मिलिशिया या सैनिक दस्ते। अपन देखते हैं काकस। काकस ये बहुत छोटी इकाई है, जैसे चौकड़ी, केंद्रीय समिति या उप समिति आदि की तरह सीमित प्रकृति की बहुत छोटी इकाई होती है। इसका आकार जानबूझकर छोटा रखा जाता है। इसकी शक्ति इसके प्रमुख सदस्यों की संख्या पर नहीं अपितु उनके गुणों पर निर्भर करती है। ये अपने प्रभाव के कारण चयनित विशिष्ट लोगों का बहुत छोटा सा समूह होता है। यानी जो इलिट ग्रुप के जो लोग होते हैं, बहुत ही उनका एक संक्षिप्त समूह है। ये निर्णय निर्माण में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। चुनाव के समय इसका महत्व बहुत ही अधिक बढ़ जाता है। जैसे कांग्रेस वर्किंग कमेटी और उसके अंदर जैसे अध्यक्ष होता है, उसके बाद में वो वर्किंग कमेटी के कुछ महत्वपूर्ण विशिष्ट लोग होते हैं जो इस इस प्रकार के छोटे समूह में रहते हैं, उनको हम काकस के नाम से पुकार सकते हैं। उसके बाद ब्रांच, ये वे यह उस आधारभूत तत्व की द्योतक है जो कि कोक, कोकस की अपेक्षा कम केंद्रीकृत होती है। कोकस जानबूझकर जनता से दूर रहना चाहता है, जबकि ब्रांच लोगों से निकटता स्थापित करती है। ब्रांच साधारणतः समाजवादी दलों की खोज है जो व्यापक रूप से लोगों के साथ घनिष्ठ संबंध स्थापित करना चाहती है। यानी इसमें इतनी शक्ति केंद्रीकृत नहीं होती और जो समाजवादी दलों की ये ब्रांच जो खोज है वो लोग जनता से ज़्यादा से ज़्यादा जुड़े रहना चाहते हैं। फिर है सेल, ये फांसीवादी तथा साम्यवादी दलों का आविष्कार है। शासन दल की ऐसी व्यावसायिक इकाइयां सेल देश के कोने-कोने में बिखरी रहती है। प्रत्येक सेल के सदस्य दल के अन्य सदस्यों की अपेक्षा महत्वपूर्ण होते हैं। सेलों के महत्वपूर्ण जाल पर सर्वोच्च निर्णय निर्माताओं से गठित दल की उच्चतम इकाई का नियंत्रण होता है। ये सेल फांसीवादी दलों में, साम्यवादी दलों में देखने को मिलता है। विभिन्न सेल में सदस्य होता है और ऊपर की जो सुप्रीम इकाई होती है उसके द्वारा इन पर नियंत्रण होता है। फिर लास्ट है मिलिशिया या सैनिक दस्ते। फांसीवादी तथा साम्यवादी दल अपने नियंत्रण में एक सैनिक विभाग को रखते हैं, जैसे माओ के लाल रक्षक, हिटलर के तूफान दस्ते और मुसोलिनी के हलचल दस्ते। इन संगठनों के सदस्य असैनिक रूप में रहते हैं, यद्यपि उन्हें सैनिक प्रशिक्षण दिया जाता है। वे वर्दियां पहनते हैं, दल का चिन्ह धारण करते हैं तथा संगठन के अध्यक्ष के सर्वोच्च नियंत्रण के अंतर्गत काम करने वाले दलीय नेताओं के आदेशों का पालन करते हैं। तो इस प्रकार से फ्रेंच विचारक मौरिस दुवर्जर द्वारा दल के ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशन एवं वर्किंग प्रोसेस के आधार पर चार भाग बताए, कोकस, ब्रांच, सेल और मिलिशिया। उसके बाद है पॉलिटिकल पार्टीज की सदस्यता की प्रकृति के आधार पर। ये, ये भी एक प्रकार से दलों के वर्गीकरण या विश्लेषण का तरीका है कि उसके सदस्य उनकी प्रकृति के आधार पर। नंबर वन है काडर या संवर्ग युक्त दल और नंबर टू, टू है जन दल। जैसे जो काडर बेसेज जो दल है और उसके बाद में मास बेसेज जो दल है उसके आधार पर काडर या संवर्ग युक्त दल ये विशिष्ट जनों का समूहीकरण है जो दल के ढांचे का निर्माण करते हैं। ये चयन के सिद्धांत में विश्वास रखता है। विशिष्ट लोग इसकी नीतियां तथा कार्यक्रमों के निर्माण, चुनाव के लिए प्रत्याशियों के मनोनयन, चुनावी अभियान को चालू करने, दल के लिए धन एकत्र करने आदि में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। किसी व्यक्ति की प्रतिष्ठा चुनाव लड़ने की कला में उसकी निपुणता तथा संगठन के लिए वित्तीय साधन जुटाने में उसकी शक्ति को बहुत महत्व दिया जाता है। केवल यही नहीं, ऐसे लोग दल के लिए प्रत्येक प्रकार का एक काडर तैयार करते हैं जिसके जिनके समर्थन को चुनावों के साथ निश्चय माना जाता है। फिर है मास दल या जन दल। काफी मात्रा में मताधिकार की वृद्धि ने कोट दलों को जन दलों में बदलने का कार्य किया है। संवर्गीय दल से भिन्न जन दल वह दल है जो वैधता का अलंकार प्राप्त करने के लिए चुनाव में विश्वास रखता है। यह अधिक से अधिक सदस्यों पर नियंत्रण रखने, उसके विश्वास परामर्श से काम करने का प्रयास करता है। सदस्यता ओपन होती है तथा प्रत्येक उस व्यक्ति के लिए खुली होती है जो इसके आधारभूत नीतियों में निष्ठा रखता है। इन काडर वाले जो दल है वो आजकल अपने आप को मास बेसेज में बदलने में प्रयासरत रहते हैं। फिर है आपके पॉलिटिकल पार्टी के जन्म और विकास के आधार पर भीतर से उपजे दल और उसके बाद बाहर से उपजे दल। भीतर से उपजे दल, भीतर से उपजी दलीय व्यवस्था का विषय विशेष रूप से पाश्चात्य विश्व के देशों में प्रजातांत्रिकरण की प्रवृत्तियों के विकास के अनुरूप इनके उद्देश्य एवं विकास का परिचय है। मताधिकार के विस्तार तथा संसदीय प्रजातंत्र के कार्मिक संस्थानीकरण ने अनेक जागरूक नागरिकों के छोटे-छोटे संघ स्थापित करने हेतु उत्साहित किया। इसी प्रकार विधायी सदनों के भीतर अपने अपने हितों की रक्षा और उसके संवर्धन के लिए समूह का जन्म हुआ। संक्षेप में इन दलों का जन्म विधायकों की गतिविधियों के कारण से हुआ है। फिर सेकंड है बाहर से उपजे दल। बाहर से उपजे दल वे है जो किसी क्रांतिकारी लक्ष्य को प्राप्त करने या किसी निश्चित हित की रक्षा करने के लिए बने तथा फिर विकसित हुए। उदाहरणतः चीन और रूस के कम्युनिस्ट पार्टी ने क्रांति करके सत्ता पर कब्जा किया। इस प्रकार के दल का उद्देश्य देश की विधायिका के क्षेत्र से बाहर होता है तथा निश्चित रूप से यह सत्ताधारी दल अथवा समूह को गंभीर चुनौती पेश करता है। जैसे कि 1917 के अंदर लेनिन के नेतृत्व में बोल्शेविक क्रांति हुई रूस के अंदर और उन्नीस सौ उनचास में माओ के नेतृत्व में चीन में साम्यवादी क्रांति हुई। इस प्रकार से हमने पॉलिटिकल पार्टीज के गठन, कार्यविधि और जन्म के आधार और उसके साथ ही उसके जन्म के आधार के अलावा हमने सदस्यता की प्रकृति के आधार पर आदि विश्लेषण मौरिस दुवर्जर द्वारा किया गया, उसका अध्ययन किया। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।